पुराने समय में एक घना जंगल था। उसके समीप एक गाउँ था। वहाँ बुद्धिमती नाम की एक महिला अपने पुत्रों एवं पती के साथ सुख से रहती थी। एक दिन उसके पती ने उससे कहा। देवी असमाकम परिवारा कियता सुखेन निर्भयम चावसती। प्रिय सत्यम परम कथम। असमिन ग्रामे बहवा जना निवसंती। तेशु अहमेव सर्वश्रेष्टो बुद्धिमान बलवान चा। प्रिय भवान बलवान इती कथम। देवी उक्तिरस्ति यत बुद्धिर्यस्य बलमतस्य। अहम बद्धेमान असमे अता अहमेव बलवान असमे प्रिय एवम न जुन्तनियम देवी असमिन विशय तौम कथम जाने तौम तु अहो व्याग गर्जना अहो इदानीम कुत्रयामी केम करवानी अहुम बहु विभेमी अध्यतु मरण मेव प्रिय तौम्तु बुद्धिमान बलवान श्रेष्ठः परम इदानीम कंपते ते शरीरम प्रिय परिरक्ष त्रायस्व अहमेव मूणा मंदा भवती बुद्धमती त्रायस्व त्रायस्व अस्तु युयाम अत्रैवू पविशत यथा आदेश यथा आदेश एका एक व्याग रूप में सामने आई हुई आपदा को लक्ष करके अपने दोनों बच्चों को डाडती हुई बुद्धिमती ने कहा रे बालवू कि मर्थम कलहाम कुरू था संपूर्ण व्याग्रम एकाकी एव खादिश्य था इती तु नोचितम व्याग्रह एक एवस्ती तम एव बिभज्य खादतम व्याग्रमारी नूनमियम व्याग्रमारी मया शास्त्रेश शुतम सद्यहेव पलाय तव्यमिता डर के मारे भागते हुए व्याग्र को देखकर सियार बोला रेवन राज कथम भयात पलायनम करोती व्याग्रम पलायनम करो यतोही काचित व्याग्रमारी समागता सास्मान सर्वान हनिश्यती एतत्तु महदाश्चर्यम मानवाद भीता व्याग्रह पलायते श्रिगाल अहम्तु प्रत्यक्षम ताम द्रिष्टवान माम भक्षितुम कलहम कुर्वन्तव स्व पुत्रव सा चपेट कया प्रहरंती आसीत हो व्याग्र त्वम मयासह ताम प्रतिचल अधुनासा त्वाम द्रिष्टवा स्वयमेव भीता भविश्यती नभविश्यती चेत त्वया अहम हन्तव्या रेश्रिगाल चतुरह प्रतियसे माम रित्यु मुखे संप्रेश्य पलायनम करिश्यसी चेत तदा हम किम करिश्यामी कुत्र त्वाम अनवेशयस्यामी ना न एवम न यदी तवमनसी शंका वर्तते तरही माम नेजगले बद्ध्वा चलतु तब सियार को गले में लटका कर आते हुए ब्याग्र को देखकर बुद्धिमती ने सोचा ये समस्या बड़ी है इसलिए इसका उपाय करना चाहिए अए शिगालेन प्रेरितहयम कथा मधुना असमात संकटात उधारों भिशित किंचित करों मी ऐसा मन में निश्चय करके उसने अपने बुद्धिबल का फिर प्रयोक किया और बोली बेजंबुक मैयम दत्तम त्वया पूर्वम भोज्यम व्याग रत्रें मुदा विश्वास्याद्य इकमानि कठम यासी वदाधुना पेश श्रिगाला तुं मद नाश अकरिश्यसी आपने सुना अपने बुद्धि के बल से बुद्धि मती ने ब्याग्र को पराजित कर दिया इसलिए सत्य ही कहा गया है जिसके पास बुद्धि है उसी के पास ही बल है बुद्धिर यस्य बलम तस्य बुद्धिर यस्य बलम तस्य मेर बुद्धेस्तु पुतो बलम अस्य व्याग्रो मदोन मत्तहा बुद्धि मत्या पराजितहा झाल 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 स्थ झाल झाल